Hi friends, welcome back all of you. आप सबों का फिर से एक बार हार्दिक अभिनंदन करता हूं इस यूट्यूब चैनल में। हम लोग प्रश्नों की एक बेहतरीन श्रृंखलाओं को सॉल्व करते जा रहे हैं और लगातार करते रहेंगे आपके एग्ज़ाम तक। तो बने रहिए इस चैनल में और देखते रहिए और सीखते रहिए और आगे भी बढ़िए। आपके स्क्रीन पर प्रश्न है, consider the following statements. UN Framework Convention on Climate Change UNFCCC does not explicitly knowledge या acknowledge the differentiated responsibility of the nations to fly, fight climate change. Next one, Warsaw International Mechanism WIM for loss and damages was the first formal acknowledgement of the need to compensate developing countries struck by the climate disaster, which are the correct. I think you know about that. Two is absolutely correct. Yes. At first, let's see about. सबसे पहले हम लोग जानेंगे कि ये U N F triple C है क्या। देखिए, U N F triple C, U N Framework Convention on Climate Change उन्नीस सौ चौरानवे में स्थापित एक इंटर गवर्नमेंटल एजेंसी है, जिसका मुख्य रोल अगर देखा जाए तो क्लाइमेट चेंज को पहचानना और उससे जुड़ी हुई जो डिफरेंशियल अलग-अलग जो रिस्पॉन्सिबिलिटी अलग-अलग देशों की जो अलग-अलग है उसको पहचान देना और क्लियर करना बाउंड्री का, ठीक है। रिच कंट्रीज क्या करेगा, उसकी क्या टेक्नोलॉजी, फाइनेंस टेक्नोलॉजी शेयर किस तरह से होगा डेवलपिंग नेशंस को, ओके, ताकि क्लाइमेट चेंज को टैकल किया जा सके। और आपको पता होना चाहिए ये लगभग मैंडेट करता है हंड्रेड बिलियन डॉलर अमाउंट कि रिच कंट्री जो है वो प्रोवाइड करेगा। अग्रीड हुआ था वो लोग, लेकिन अभी तक तो कुछ हुआ नहीं है कि हंड्रेड बिलियन तो छोड़िए, इसमें दस परसेंट भी अभी तक डेवलपिंग कंट्री को नहीं मिला है।
It was after much struggle the developing countries and NGOs managed establish separate channel on loss and damage at the international climate change negotiation. तो लॉस और डैमेज की स्थापना कब हुई ये भी पूछा जा सकता है। तो Warsaw international mechanism, Warsaw international mechanism जो है उसने लॉस और डैमेज, लॉस और डैमेज की स्थापना 2013 में की गई और ये पहला एक तरह से फॉर्मल एक्नॉलेजमेंट था, ठीक है, किस बात का कि कंपेंसेट डेवलपिंग कंट्रीज जिन्हें क्लाइमेट डिजास्टर का सामना करना पड़ रहा है उनको हर हाल में क्षतिपूर्ति किया जाना चाहिए। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, cetaceans are a group of marine mammals that includes dolphin, porpoises, whales. Bottlenose dolphins inhabit warm and temperate seas worldwide and are found everywhere except for the Arctic and Antarctic Circle region. Bottlenose dolphins have very high immunity levels and there are no cases of viral infection in reported in them. सोचो नो केसेस, इस तरह का जो इस तरह का जो आपको कभी मिले ना तो इस तरह का उत्तर में हमेशा कंफ्यूज हो जाइएगा। बिल्कुल तीसरा आंसर खत्म कर दीजिए आप, एक और दो के साथ चले जाइए। चलिए हम लोग बोटल नेक डॉल्फिन्स की बात करते हैं। देखिए बोटल नोज डॉल्फिन, ध्यान रहे बोटल नोज डॉल्फिन की बात हो रही है। लगभग फ्लोरिडा के कैनल तट में जाइए, वहाँ पर लगभग लगभग बहुत सारा बोटल नोज डॉल्फिन जो है मरे पड़े माए। हाईली, इसका कारण क्या था, उन पे जांच किया गया तो पाया गया कि ये बहुत ही लेस इम्यून है, क्योंकि ये हाईली वायरलेंट स्ट्रेन बर्ड से, बर्ड फ्लू से फैल चुका है। इसके अंदर बर्ड फ्लू के कारण फ्लोरिडा के तट पर बोटल नोज डॉल्फिन पाया गया। तो पता होगा bird flu, this is the version of virus which has spread widely among North American European birds, has affected unusually broad array of species. पक्षियों को तो प्रभावित करता रहा था, लेकिन अमेजिंग बात यह है कि इस बोटल नक नोज डॉल्फिन भी प्रभावित हो गया इससे।
तो बात अगर बोटल नोज डॉल्फिन की की जाए तो ये वार्म टेम्परेट एरिया पूरा वर्ल्ड वाइड मिलता है, एवरीवेयर एवरीवेयर, सिर्फ और सिर्फ आर्कटिक और अंटार्कटिक रीजन को छोड़कर। तो याद रखिएगा आर्कटिक मतलब अगर ये ग्लोब है तो यहाँ और यहाँ ये बोटल नोज डॉल्फिन्स नहीं मिलते हैं, क्योंकि ये वार्म और टेम्परेट सी में ही मिलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है ब्लैक पैंथर से संबंधित, भारत में ब्लैक पैंथर कहाँ कहाँ मिलने की संभावना है? तो पूछा जा रहा है कहाँ कहाँ मिल सकता है, कहाँ कहाँ मिलता है, बताइए। Nilgiri biosphere reserve, Anshi Dandeli sanctuary, Tadoba Andhari tiger, Kabini wild life sanctuary.
Signing off from Disconnect Black Box.
तो आपको ब्लैक पैंथर की जानकारी है, ब्लैक पैंथर कहाँ कहाँ मिल सकता है? देखिए ब्लैक पैंथर एक तरह से टाइगर का स्पीसीज ही है, ठीक है, cat species. Let's see everything everywhere everywhere, yes. देखिए ब्लैक पैंथर नाम से स्पष्ट है, ब्लैक पैंथर एक तो मेलानिस्टिक कलर चूंकि मेल मेलानाइन के कारण होता है, variant of any panther, particularly leopard in Asia, Africa, jaguar, jaguar जो है अमेरिका में मिलता है, ठीक है, लेपर्ड तो एशिया में मिलता है, अफ्रीका में भी मिलता है। तो ब्लैक पैंथर जो है ना उसका मिला जुला वेरिएंट रूप है। Melanism is increase development of the dark colour pigments melanin in the skin और हेयर। तो कहाँ कहाँ ये है तो आपको पता देंगे, ये काबनी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो कि उसके अलावा अंसी डंडेली सेंचुरी कर्नाटक में है, काबनी और अंसी दोनों कर्नाटक में है। नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व तमिलनाडु में है, तडोबा तो आपको पता ही होगा महाराष्ट्र में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है चांगथांग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी अभी न्यूज़ में था और ये कहाँ पर है चांगथांग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी? तो जी हाँ, इसका सी है, लद्दाख में है Changthang wildlife sanctuary. Changthang wildlife sanctuary is a high altitude wildlife sanctuary that is located in Ladakh.
ठीक है, ये लद्दाख में है। सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि भारत के बहुत ही कम जगहों में, ठीक है, with a population of Tibetan wildlife as as well as rare black necked crane यहाँ मिलता है। ब्लैक नेकेड क्रेन, तिब्बतन जंगली गधा, ये लद्दाख के चांगथांग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में मिलता है। अगला क्वेश्चन है, Panthera is a genus of large wild cats that include lion, leopard, jaguar. Tiger is the largest of all wild cats. India is the only country having tiger as its national animal. Think about it. चलिए इसका सही जवाब तीन छाटिए, एक और दो के साथ जाइए। पेंथेर के बारे, पेंथेरा की बात करते हैं हम लोग। देखिए पंथेरा या पैंथर नहीं बोलते, पैंथर, पैंथर या फिर this is a genus of large wild cats. ये भी एक तरह से समझ लीजिए वाइल्ड कैट्स का क्या है, प्रकार है। बट कांट पर, इसमें पर नहीं होता है। Among them lion, leopard, jaguar are more closely related, while other has tiger, snow leopard, उसमें धारियां होती है, has strain. Snow leopard is an exception, the rest of group that in can't roar. ठीक है, स्नो लेपर्ड ये एक ऐसा लेपर्ड है जो वो गरज नहीं सकता है, चिल्ला नहीं सकता है, snow leopard. Jim Corbett large hearted gentleman, Jim Corbett जो थे वो बहुत ही बड़े दिल वाले थे, with a boundless courage, solitary, solitary and strongly territorial tiger is the largest of the wild cats and also, तो आपको पता होना चाहिए टाइगर जो है ना वो लार्जेस्ट वाइल्ड कैट है। The earliest panther member to exist. Primarily a forest animal, they range from Siberian taiga से सुंदरबन में मिलता है। National animal of India, Bangladesh, Malaysia, South Korea. तो देख लीजिए इंडिया का, बांग्लादेश का, मलेशिया का और साउथ कोरिया का ये नेशनल एनिमल है। ठीक है, tiger was voted World favourite animal ahead the dog in 2004 Animal Planet global online poll. तो टाइगर जो है ना दुनिया का सबसे पसंदीदा जानवर है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, the stage is all set for translocation of cheetahs from Africa to India. In this context which of the following animals can not be translocated? किसको ट्रांसलोकेटेड नहीं किया जा सकता है? राइनो को, बाइसन को, वॉल्फ्स को, टाइगर को, किसको लोकेटेड नहीं किया जा सकता है? सोचिए। बाइसन मतलब भैंसा होता है और वॉल्फ्स में लोमड़ी होती है, टाइगर का तो जानता है या राइनो का भी जानते हैं आप लोग। चलिए, तो आपको पता होगा टाइगर का लोकेशन पॉसिबल है ही, तो इसका सही जवाब है all of the able animals can be translocated. ठीक है, सभी के सभी जानवर को आराम से ट्रांसलोकेटेड एक स्थान से दूसरे स्थान ले जाया जा सकता है, लाया जा सकता है। Let's see something about it. In 1997 wolves ने लोमड़ी from north western Montana were relocated to Yellowstone National Park. Yellowstone, Yellowstone National Park में ये लुप्त हो गया था, तो उसको वहाँ से 1997 में नॉर्दर्न वेस्टर्न मोंटाना से रीलोकेट किया गया। ठीक है, उसी प्रकार उन्नीस सौ चौरासी में राइनो को भी शिफ्टेड किया गया था। असम का जो पोबितोरा है वहाँ से उठा के उसको दुधवा उत्तर प्रदेश में भेजा गया। अभी हाल में काजीरंगा राइनोज उसको भी ट्रांसलोकेटेड किया गया मानस में। तो ऐसा पॉसिबल है। बाइसन की बात कर ले, भैंसा की, तो भैंसा को भी 2011 में शिफ्टेड किया गया था कान्हा से Bandhavgarh. The success stories that made bigger headlines involve tigers. Two new population were built through translocation in Sariska, that is in Rajasthan, और Panna, that is in Madhya Pradesh, where the big cat went locally extinct due to poaching. तो सबसे दुखद स्थिति ये है कि ट्रांसलोकेशन जो था सरिस्का में, राजस्थान में, और पन्ना मध्य प्रदेश में, वहाँ पर ये लोग लुप्त हो गए।
In 2011 bison bear shifted from Kanha to Bandhavgarh बता ही दिया गया, वो भी लुप्त हो गया। अगला है कोल्ड बेड मेथेन के बारे में। Coal bed methane CBM is use for as a feedstock for fertilizer, as compressed natural gas to CNG, auto fuel, steel plants, methanol production. सब का सब सही है। CBM यानी coal bed methane like shale gas is extracted from what is known as unconventional gas reserves या reservoirs, where gas is extracted directly from the rock, is the source of gas, shale gas or shale gas, coal in case of CBM. Methane is held underground within the coal and is extracted from by drilling into the coal seam and removing the groundwater. Resulting drop in pressure caused the methane to be released from the coal. According to Central Mine Planning and Design Institute, CBM can be used for power generation as compared natural gas, auto fuel, as a feedstock for fertilizer, fertilizer के रूप में इस्तेमाल हो सकता है। Industrial uses such as cement production में, रोलिंग मिल्स में, स्टील प्लांट्स में, मेथनॉल के उत्पादन में इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। CBM का यूज़ याद रखिएगा, पूछा जा सकता है कि कहाँ कहाँ CBM का यूज़ किया जाता है। Consider the following statement about coal bed methane. अभी अभी आपने कोल्ड बेड मेथेन का यूज़ पढ़ा, अब उसके बारे में समझिए। Coal bed methane is formed during the process of coalification and transformation of plant material into coal. ये कोल बेड है। ये कोल्ड बेड कैसे बनता है? Coalification, transformation of plant material into coal. Water discharge from CBM development can potentially pollute downstream water sources. CBM can be used as a feedstock for fertilizers. ये तो सही है।
ये भी सही है, ये भी सही है। तो कौन सा सही होगा बताइए? डी सही है। तो coal bed methane is a unconventional form of natural gas found in coal deposit और coal seams. CBM is formed during the process of coalification, transformation of plant material into coal. तो ये जो बनता है, एक तो क्वालिफिकेशन से बनता है, दूसरा है कि transformation of plant into coal. जब पेड़ पौधे, जंगली घास, ये सब जो पेड़ पौधे हैं, ठीक है, ये जब सड़ते हैं, ज़मीन में डिपॉजिट होते जाते हैं लंबे समय तक, उसके बाद ये बनता है कोल बेड। और इसका यूज देख लीजिए, पावर जनरेशन में, सीएनजी में, फर्टिलाइज़र के रूप में, इसके अलावा सीमेंट प्रोडक्शन में, रोलिंग मिल्स में, स्टील प्लांट में, मेथनॉल के प्रोडक्शन में। CBM production behaviour is complex and difficult to predict in the early stage of recovery. Another concern is the effect water discharge from CBM development could potentially have on downstream water sources. उसको पोटेंशियली रूप से क्या कर सकता, गंदा कर सकता है। Disposal of highly salinized water must be removed in order to release the methane creates a challenge as its introduction into freshwater ecosystem could have adverse effect. Consider the following statements. Leopards can occupy diverse habitats at all the altitudes across Africa and Asia. Snow leopards cannot roar and has the longest tail of all the big cats, which comes in handy for balance while hunting along the cliffs. Snow leopard is a state animal of Ladakh and Himachal Pradesh. Second statement, absolutely, you know about that is correct. तो ये लद्दाख का है, हिमाचल प्रदेश का है, और तीसरा स्टेटमेंट भी सही है। देखिए लेपर्ड के बारे में समझिए, स्नो लेपर्ड नहीं लेपर्ड, पहले लेपर्ड समझ लीजिए।
लेपर्ड जो है ना वो adaptable of all big cats, they occupy diverse habitat at the all altitudes across Africa, Asia. Like black jaguars, melanistic leopards are called black panther. उसको ब्लैक पैंथर बोलते हैं मेलानिस्टिक लेपर्ड्स को। अगर हम बात करें स्नो लेपर्ड की, पैंथेरा यूनिका की, the ghost of the mountain बोलते हैं। याद रखिए, पूछा जा सकता है who is the ghost of mountains, पहाड़ों का भूत। Smoky grey cat lives above the snow line in the Central and South Asia. The most of all elusive big cats that cannot roar. गरज नहीं सकता ये, और इसके एक लंबा सा पूंछ होता है जो इसको बैलेंस करने में बहुत ही मदद करता है जब वो क्लिफ में चढ़ता है तब। It also gives warm when wrapped around the body. ये अपने बॉडी में लपेट लेता है इसको कभी-कभी। Snow leopard is a state animal of Ladakh and Himachal Pradesh both. Consider the following statement regarding aerosols. Aerosol influence climate by changing the amount of heat that gets it or out, that gets in or out of the atmosphere by affecting the way clouds form. Example of aerosol are fog, forest exudates, particular air pollutants, smog. Some aerosol reflects the sun's ray that beam on them and bounce the rays back out of the atmosphere. सभी के सभी सही है। देखिए एरोसोल जो है वो सस्पेंडेड पार्टिकल्स होते हैं, सॉलिड पार्टिकल्स हो सकते हैं, लिक्विड ड्रॉपलेट हो सकते हैं हवा में, ठीक है। एरोसोल कैन बी नेचुरल भी हो सकता है, एंथ्रोपोजेनिक भी हो सकता है। जैसे कि नेचुरल एरोसोल की बात करें तो जैसे कि फॉग है, मिस्ट है, dust, forest excludes, geyser system है या गीजर स्टीम है। एंथ्रोपोजेनिक में पार्टिकुलेट मैटर बोल सकते हैं, पॉल्यूटेंट बोल सकते हैं, स्मोक बोल सकते हैं।
Aerosol influence the climate in two primary ways: by changing the amount of heat that that's gets in or out of the atmosphere, by affecting the way clouds form. Some aerosol, like many kinds of dust from the ground of rocks, light colored and even a little bit reflective. When the sun rays beam down on them, they bounce back of the atmosphere, out of the atmosphere, preventing that heat from the ever reaching Earth's surface. Consider the following statement. In India, the native cheetah species was the Asiatic cheetah, which went extinct before India's independence. Today, cheetah are mainly present in southern African countries. Iran is the only country having Asiatic cheetah in the wild. Cheetah is assessed as a vulnerable. चीता को वल्नरेबल क्यों कहा जाएगा, सोचिए। चलिए चार को हटाइए, ये दो तीन चार को लीजिए, करेक्ट है। और पहला बात कि इंडिपेंडेंस से पहले नहीं, उन्नीस सौ इक्यावन में लुप्त हुआ था, तो वल्नरेबल ही है cheetah. In India the native cheetah species was Asiatic cheetah. जो नेटिव चीता था वो था एशियाटिक चीता, और ये खत्म हुआ था, लुप्त हुआ था उन्नीस सौ बावन में जंगल में, ठीक है। ओनली ईरान, केवल ईरान ही है जो एशियाटिक चीता इसके जंगल में मिलता है, बस। कितना, बारह को के आसपास है। Majority of remaining seven thousand strong population big cats around the world is African cheetah. और जो जंगल में सबसे ज़्यादा है वो है अफ्रीकन चीता, बहत्तर सौ के आसपास। The ones that have now come into India, अब जो भारत में आ चुका है, कहाँ आ चुका है मुझे बताइएगा। According to journal National Geography, popular theory on cheetahs evolution says that descended from same ancestor as American puma. ये पूमा से ही आए हैं। अनदर बिग कैट्स है पूमा, जिसके बहुत से अमेरिकन पूमा जो है ना आप पहनते होंगे, बहुत सा इसका जूता वगैरह वगैरह। This implies cheetahs were not limited to continent at a point. लगभग दस हजार से बारह हजार साल पहले की बात है, Around the end of the last ice age, an extinction event took place that wiped out many of the large mammal species around the world, जिसमें चीता भी शामिल था। अब नॉर्थ अमेरिका और यूरोप का सब लुप्त हो गया इस आइस एज में। The extinction of these early cheetahs species left only the Asian और African population of cheetah. According to International Union for Conservation of Nature, IUCN कहता क्या है, which is composed both government and civil society organization, cheetah are mainly present in southern African countries, जैसे कि अल्जीरिया में है, Botswana, Central African, Ethiopia, Kenya, South Africa, Zimbabwe और भी others. Earlier the population of Asiatic cheetahs stretched from Arabian Peninsula to the Indian subcontinent. Cheetah is assessed, ध्यान रहे चीता को वल्नरेबल कैटेगरी में रखा गया है, वल्नरेबल कैटेगरी में IUCN के द्वारा। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि इसकी संख्या लगातार गिरती जा रही है और ये आने वाले समय में हो सकता है कि threat of extinct in wild, जंगल में ही लुप्त हो जाए, तो हो सकता है एक्सटिंक्ट हो जाए। तो चिंता का बात है भाई, चीता जो है वल्नरेबल है। Consider the following statement. Recent relocation of cheetah from Namibia to India was the first in the world where a large carnivore was relocated from one continent to another. The conservation of cheetah will revive grassland forest and its biome and habitat. Shahergarh Wildlife Sanctuary, which was previously assessed for translocation of Asiatic lion, is located in MP. Think about it. चलिए इस तरह के स्टेटमेंट में एक और दो सही है, तीसरा गलत है। देखिए, this is the first time in the world, दुनिया में पहली बार होने जा रहा है या हो चुका है, large carnivore was relocated from एक कंटिनेंट से दूसरे कंटिनेंट में।
The conservation of cheetah will revive, क्या फ़ायदा है आखिर, क्या जरूरत है यहाँ से वहाँ उठा के लाने का, क्योंकि ये ना ग्रासलैंड को रिवाइव कर देगा, फॉरेस्ट बायोम को, हैबिटेट को, जैसे कि प्रोजेक्ट टाइगर ने किया था, फॉरेस्ट को और स्पीसीज को पूरा का पूरा एक तरह से उठा के रख दिया था। Project Tiger has also resulted in conservation of 250 water bodies found in India's 52 tiger reserve. Cheetah project is likely to have a similar impact. Shahergarh wildlife sanctuary is located in Rajasthan. ध्यान रखिएगा इस बात को कि ये जो शेरगाह वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है वो राजस्थान में है, ठीक है। Consider the following statement regarding the Wildlife Crime Control Bureau. Wildlife Crime Control Bureau is a statutory body, multidisciplinary body established under the Prevention of Cruelty Animal Act 1960. It's a mandate to establish a centralized wildlife crime data bank. It also assists and advises the customs authorities in inspection of consignment of the flora and fauna. Yeah, of course. तो दो और तीन तो सही है, बट एक गलत है क्योंकि वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के तहत इसका गठन किया गया था। देखिए इसके बारे में और कुछ जान लीजिए आप। Wild life crime control bureau, सबसे पहली बात तो ये स्टेटरी बॉडी है, ध्यान रहे इस बात का, एक वैधानिक लीगल एक्ट के द्वारा बनाया गया है। इसका अपना अपना रोल है। ये किस मंत्रालय के तहत आता है, तो ये ministry of environment forest and climate change के तहत आता है, ठीक है। ताकि ये जो ऑर्गेनाइज वाइल्ड क्राइम है उसको एक तरह से कॉम्बैट कर पाए, रोक पाए। और इसकी स्थापना जो है वो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के तहत किया गया था। वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट जो था उसके तहत इसका गठन किया गया था। ध्यान रखिएगा, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के तहत ही वाइल्ड क्राइम कंट्रोल ब्यूरो की स्थापना हुई थी। और ये किस मिनिस्ट्री के तहत आता है, तो ये मिनिस्ट्री ऑफ environment के तहत आता है।
और इसके कुछ मतलब काम देख लीजिए। तो इसका काम है it is mandated to collect and collate intelligence related to organized wildlife crime activities and to disseminate the same to state and other enforcement agency for immediate action so as to apprehend the criminals, to establish a centralized wildlife crime data bank, coordinate action by various agencies in connection with the enforcement of the provisions of the Act, assist for foreign authorities and international organizations concerned to facilitate coordination, universal action for wildlife crime control, capacity building of wild crime enforcement agency for scientific and professional investigation into wildlife crimes, assist state government to ensure success in prosecution related to wildlife crimes, and advise the government of India on issue relating to wildlife crime having national, international ramification, relevant policy, laws. It also assists and advises. ध्यान रहे इसका मुख्य काम ये भी है कि ये असिस्ट करता है, एडवाइस देता है किसको, कस्टम अथॉरिटीज को, inspection of consignment of flora and fauna as per the provisions of Wildlife Protection Act, CITES, EXIM policy. अगला क्वेश्चन है which of the following are the advantages of bioremediation technique. Bioremediation technique के बारे में पूछा जा रहा है, क्या-क्या इसके फायदे हैं। It is useful for absolute, absolute destruction of wide variety of contaminant. It is relatively less expensive than other technology for disposal of hazardous waste. It can be carried out on site without causing a major disturbance of normal activities. Genetic engineering can be used to create microorganism specifically designed for bioremediation. Of course चार सही है, तीन सही है, दो सही है, बट वन के बारे में सोच लीजिए, वन भी सही है।
एब्सोल्यूट जो शब्द है उस पर भी ध्यान देना था। तो बायो रिमेडिएशन या bioremediation is a biotechnological process which abates और विच क्लीन्स अप कंटेमिनेशन, गंदगी को दूर करता है, शुद्धता को दूर करता है। It is a type of waste management technique. ये वेस्ट मैनेजमेंट टेक्निक का एक बेहतरीन तरीका है which involves the use of organism. तो इसमें ऑर्गेनिज्म का इस्तेमाल होता है ताकि रिमूव किया जा सके, यूटिलाइज किया जा सके पॉल्यूटेंट्स का फ्रॉम पॉल्यूटेड एरिया से। नेक्स्ट इसी में है, बताया जा रहा है कि इसके क्या-क्या फ़ायदे हैं, देख लीजिए। Nationally bioremediation is a useful for the absolute, यही बात आपको समझना था, for the useful for the absolute destruction wide variety of contaminant, a lot of compounds that are largely considered to be hazardous can be changed to the harmless product. This eradicates the change of future liability related with treatment and disposal of contaminated materials. Bioremediation can over, over and over again be carried out on site, often without causing a major disturbances of normal activities. This is also get rid, get rid of, gets rid of the need of the transport quantities of waste and possible threat to the human health and environment that can take place during the transportation. जब आप किसी गंदगी को एक स्थान से दूसरे स्थान उसको ठीक करने के लिए ले जाते हैं तो कई बार ऐसे संभावना होती है कि ट्रांसपोर्टेशन के द्वारा भी प्रमोशन होता है कहीं ना कहीं पोल्यूशन और उससे जुड़ा हुआ मामला, तो ये उसको घटा देता है। Bioremediation is also relatively less expensive other technology, ठीक है, ये थोड़ा सा लेस एक्सपेंसिव है that use for disposal of hazardous waste. Genetic engineering can be used to create microorganism specifically designed for bioremediation. Genetically engineered microorganisms have shown potential for bioremediation of soil, groundwater, and activated sludge, exhib-, exhibiting the enhanced degrading capabilities of wide range of chemical contaminants.
Consider the following statements regarding solid waste to energy plants. The processing of waste into biofuel is carbon negative. तो वेस्ट को बायोफ्यूल में बदलना कार्बन नेगेटिव का अप्रोच है। Waste to energy plants can convert salt water to potable fresh water. The residue ash can be used in manufacturing cinder block और रोड कंस्ट्रक्शन। जी हाँ, बिल्कुल सभी के सभी सही हैं। Benefit of या benefits of waste to energy plants. In the term of volume, usually waste to energy plants incinerate 80 to 90% of waste, thus helping a large city from choking due to unmanageable waste. इतना ज़्यादा वेस्ट उत्पन्न हो रहा है हमारे भारत में, उससे इतनी ज़्यादा प्रदूषण हो रही है, उसको कम करना बहुत ज़रूरी है। तो वेस्ट टू एनर्जी प्लांट्स जो है इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। Waste to energy generates clean reliable energy from a renewable fuel sources, thus reducing dependence on fossil fuels, combustion of which is the major contributor to the greenhouse gas emissions. Sometimes the residue is clean enough to be used for some purposes such as raw material for use in manufacturing cinder blocks for road construction. Some waste to energy plant convert salt water, potable fresh water as a byproduct of cooling processes. Waste to energy plants causes less air pollution than coal plants. It is carbon negative. Processing waste into biofuel releases considerably less carbon and methane into the air than having waste decay away in landfills for the lake. Consider the following statement regarding carbon neutrality. Carbon neutrality refers to achieve net zero carbon oxide emission. Carbon neutrality refers to achieving net zero carbon dioxide emission. It can be achieved through carbon offsetting or eliminating carbon dioxide emission altogether.
Renewable energy always produce zero carbon emission. Always शब्द का इस्तेमाल कहीं हो तो आपको सोचना चाहिए, इसलिए एक और दो सही है। Carbon neutrality refers to achieving, देखिए कार्बन न्यूट्रलिटी का मतलब ये बिल्कुल मत समझ लीजिएगा कि कार्बन ही खत्म हो जाएगा, कार्बन डाइऑक्साइड उत्पन्न नहीं हो, नहीं। इसका न्यूट्रलिटी का मतलब है achieving net zero carbon dioxide emission. कैसे? By balancing carbon dioxide emission with removal, often through carbon offsetting और simply eliminating carbon dioxide emission all together. इसको हम लोग पोस्ट कार्बन इकोनॉमिक बोलते हैं। Although both renewable and non renewable, चाहे रिन्यूएबल हो चाहे रन नॉन रिन्यूएबल एनर्जी हो, दोनों कार्बन का इमिशन तो करते हैं, लेकिन इसकी मात्रा भले अलग-अलग हो, क्योंकि कुछ रिन्यूएबल एनर्जी है लेसर, ऑलमोस्ट जीरो बोल सकते हैं हम, ठीक है। इस बात को ध्यान रखिए, रिन्यूएबल एनर्जी है लेसर और ऑलमोस्ट जीरो कार्बन इमिशन। अब हम लोग ज्योग्राफी की ओर बढ़ेंगे। ज्योग्राफी में आपको ध्यानपूर्वक क्वेश्चन को सॉल्व करना है। Consider the following statement regarding Pangong Tso Lake. Pangong Tso Lake चर्चा में रहता है, हमेशा झगड़ा होते रहता है इसके लिए। पेंगोंग या पेंगोंग तोसो या Tso lake, Pangong Tso lake is endorheic lake in the Himalayas. It is a part of Indus River Basin. It is under the Ramsar Convention as a wetland, international importance. क्या ये रामसार कन्वेंशन में है? ये तो है, इंडस बेसिन रिवर का हिस्सा है, ये तो बिल्कुल आप समझना होगा आपको। केवल और केवल आप एक और के साथ जाइए, करेक्ट पूछा है, केवल एक है ये। देखिए रामसर साइट नहीं है। पेंगोंग तोसो लेक एक इंडोहोरिक, इंडोरिक या इंडो है, इंडोर, endorheic, endorheic lake in Himalaya situated near about 4350 metre. It is a 133 kilometre, 134 kilometre लंबा है, एक्सटेंड है, इंडिया से तिब्बतन ऑटोनोमस रीजन तक फैला हुआ है। लगभग 60% जो है ना इसका लेंथ वो तिब्बतन ऑटोनोमस रीजन में है, ठीक है। तिब्बतन ऑटोनोमस रीजन जिसको तिब्बत क्षेत्र बोल सकते हैं आप, जो कि चाइना के कंट्रोल में है। होता क्या है कि जाड़े के दिनों में ये पूरी तरह से जम जाता है, फ्रीज हो जाता है। Despite being saline water it is not a part of Indus river basin. ये इंडस रिवर बेसिन का हिस्सा नहीं है। And geographically separate landlocked river basin. और ध्यान रहे, दिस इज लैंडलॉक्ड, चारों तरफ इसका भूमि है। Lake is in the process of being identified Ramsar convention, अभी सोचा जा रहा है as a wetland international importance. अगर ऐसा होता है तो this will be the first trans boundary wetland in South Asia under this convention. Let's see, देखते हैं होता है या नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, consider the following statement regarding Yarlung Tsangpo river. Yarlung Tsangpo river, it originate at Rongbuk glacier in southern Tibet. The river forms the world's deepest canyon, Yarlung Tsangpo Grand Canyon. The river passes into the state of Arunachal Pradesh. Think about Tsangpo River. No, तो Tsangpo River के बारे में पूछा जा रहा है। Tsangpo, Yarlung Tsangpo River कहाँ से निकलता है? दूसरी बात, दुनिया का सबसे डीपेस्ट कैनियन है क्या? और तीसरी बात, ये अरुणाचल प्रदेश से गुजरता है कि नहीं? तो लेट्स सी, एवरीथिंग is दो और तीन सही है। सबसे पहली बात, यारलोंग सा-, यारलंग सांगपो एक अपर स्ट्रीम है ब्रह्मपुत्र रिवर का। ये ब्रह्मपुत्र रिवर का अपर स्ट्रीम है। In the Tibet autonomous region China में निकलता है, ये चाइना में। और ये longest river of Tibet, Tibet का सबसे लंबी नदी है Yarlung Tsangpo. Originating at Angsi glacier in western Tibet, the southern south east of the Mount Kailash and Lake Mansarovar. It later forms South Tibet Valley and Yarlung Tang, Yarlung Tsangpo Grand Canyon before passing into the state of Arunachal Pradesh in India. तो ये भारत के अरुणाचल प्रदेश से गुजरता जरूर है, ध्यान रहे।
Downstream from Arunachal Pradesh river becomes far wider called Siang. After reaching Assam the river is known as Brahmaputra. जब ये असम में पहुंच जाता है तो इसी नदी को यारलोंग सांगपो को ब्रह्मपुत्र बोला जाता है, Brahmaputra. From Assam the river enters Bangladesh, और बांग्लादेश में प्रवेश करता है ब्रह्मपुत्र, और उसको वहाँ पर क्या बोलते हैं मुझे लिखिए। When the leaving Tibetan plateau, जब ये तिब्बतन प्लेटो से निकलता है, the river forms world's largest deepest canyon, world largest deepest canyon, जिसका नाम रखा गया है Yarlung Tsangpo Grand Canyon. Next, anthropogenic factors that influence a fresh water system are, कौन कौन से मानव जनित ऐसे कारक है जो फ्रेश वाटर सिस्टम को हमारे प्रभावित करते हैं? Change in aquatic habitat, engineering of river channel, widespread land cover range change, irrigation and other consumptive use of water, सभी के सभी। Anthropogenic factors directly influencing a fresh water system are the engineering of river channels, irrigation and other consumptive use of water. Widespread land use and land cover change, change in aquatic habitat, the point and non-point source pollution affecting water quality. Consider the following statement. Venus appears bright because of its thick cloud cover that reflects the and scatter lights. Venus is called Earth's twin because of their similar size. शुक्र को वेनस की जुड़वा ग्रह कहते हैं, जुड़वा, क्योंकि ये लगभग लगभग सब वही फीचर्स शो करता है, सिमिलर साइज भी है। Venus does have a moon, शुक्र का अपना कोई उपग्रह नहीं है, and also ring around it. Venus का कोई ना does have a moon, does have a लिख दिया है और डज हैव ए मून, कोई मून नहीं भाई, इसका कोई रिंग फिंग नहीं है। तीन नंबर गलत है, एक और दो सही है। देखिए वेनस जो है ना वो second brightest object in the sky after the moon. अगर आप धरती से देखेंगे दो चीज़ तो एक तो है चंद्रमा, और चंद्रमा के बाद दूसरा सबसे चमकीला अगर चीज़ होगा तो वो होगा वेनस, शुक्र। अब सोच रहे होंगे कि शुक्र इतना चमकता कैसे है, इसका कारण है ना इसका क्लाउड, थिक क्लाउड।
ठीक है, जो कि रिफ्लेक्ट करता है स्कैटर लाइट को, आने वाले लाइट को स्कैटर करता है, रिफ्लेक्ट करता है। But while Venus, which is the second largest या second closest planet to the sun, the Earth twin because they are similar size. The two planets have significant differences between them. जैसे कि one's planet thickness या thick atmosphere traps heat and it is the reason for the hottest planet. ये सारा का सारा एटमॉस्फेयर इसका जो है ना वो सब सोख लेता है, हीट को पूरी तरह से ऑब्जर्व कर लेता है और जाने नहीं देता है, तो जिसके कारण hottest planet in the solar system. तो याद रखिएगा hottest planet in the solar system that is Venus. Despite coming after Mercury, Mercury के बाद आने के बावजूद भी, चूँकि बहुत क्लोजेस्ट तो मरकरी हुआ है लेकिन सबसे गर्म तो है शुक्र। Surface temperature on Venus can go up to 470 degree Celsius, which is hot enough to melt lead, NASA notes. Venus moves forward on its orbit around the sun but spin backward. ध्यान रहे ये बैकवर्ड घूमता है अराउंड इट्स एक्सिस स्लोली। ये सूरज जैसे पृथ्वी ऐसे चक्कर लगाती है तो ये बेटा ऐसे चक्कर लगाता है। This means that Venus, the sun rises in the west and sets in the east. One days of Venus is equivalent to 243 Earth days. 243 दिन के बराबर उसका एक दिन होता है। Its backward spinning opposite to the that of the Earth's most other planets. Venus also does not have moon and no ring. ना तो कोई रिंग है और ना ही कोई moon. Consider the following statement. El Nino years in India have witnessed extreme heat and below normal rainfall leaps levels during the monsoon. Intense hurricanes and cyclones have frequently occurred in Atlantic Ocean and Bay of Bengal during La Nina years.
La Nina years are known to favour north east monsoon. पहला वाला तो स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, बाकी आप सोच लीजिए, एक और दो सही है, तीसरा स्टेटमेंट गलत है। एल नीनो ईयर्स जनरली क्या होता है, जिस बार एल नीनो आता है ना, उस वर्ष भारत में, खास करके भारत में एक्सट्रीम वीदर आता है, बहुत ज़्यादा गर्मी, बारिश अपना नॉर्मल लेवल से बहुत कम होगा, मानसून अफेक्ट हो जाता है, ख़राब हो जाता है सही तौर पर कहा जाए तो। El Nino might not be only factor और even have direct link to them. कभी-कभी ऐसा देखा गया है कि 2014 में आप देख लीजिए एल नीनो ईयर था, लेकिन उसके बावजूद भी receive 12% deficient rainfall from June to September, 12% कम हो गया था। ऑन द अदर हैंड, जबकि लालीना ईयर्स फेवर माना जाता है इंडियन समर मानसून के लिए। El Nino has been associated with rising heat waves. Heat waves की उत्पत्ति का सबसे बड़ा कारण में वो एल नीनो है। Extreme temperature such as in parts of US, Europe, China, आजकल हीट वेव देखा जा रहा है खूब। In north east monsoon rainfall remains subdued during La Nina events, मतलब ठीक ठाक रहता है। But the monsoon 2021 monsoon remains an exception in the recent years. Intense hurricanes and cyclones have frequently occurred in Atlantic Ocean, Bay of Bengal during La Nina. ठीक है, एल नीनो नहीं, लालीना के समय अटलांटिक महासागर में, इसके अलावा बे ऑफ बंगाल में चक्रवातों का, हरिकेन का, मतलब आम बात है। Consider the following statement. In India, September 30 is considered as the final day of monsoon rain over India and any rain after it is categorized as a post-monsoon rainfall.
The withdrawal of monsoon या withdrawal of south west monsoon is based on meteorological conditions such as anticyclonic circulation and the absence of rainfall in the last five days over the region. Yeah, दोनों सही है। India's monsoon rainfall already 7% more than what's normal has started withdraw. Indian Meteorological Department का कहना क्या है? Retreating from the parts of south west Rajasthan and Kutch. Withdrawal of the south west monsoon, जब साउथ वेस्ट मानसून विड्रॉल करता है तो meteorological condition such as anti cyclonic होना चाहिए, मतलब एयर जो है ना वो अपोजिट साइक्लोन के जस्ट अपोजिट, जैसे कि आपको पता होगा दक्षिणी गोलार्ध में और उत्तरी गोलार्ध में हवा की दिशा यहाँ पर होता है एंटी क्लॉकवाइज और यहाँ होता है क्लॉकवाइज साइक्लोन की दिशा। तो उसमें क्या होगा ना, जब वो वापस वो लौटेगा साउथ वेस्ट मानसून तो एंटी साइक्लोनिक स्थिति बन जाएगी जिसमें एब्सेंस ऑफ रेनफॉल होगा last five days and water vapour imaginary indicating dry weather condition. The monsoon withdrawal is a long drawn process and extend to mid October, और ये अक्टूबर तक चला जाता है मानसून विड्रॉल। हालांकि IMD considered September thirty to be the final day of monsoon, तीस सितंबर लास्ट मानसून का दिन है। Rain over the India, the rain after the that after that is categorize as a post monsoon, और उसके बाद अगर रेन होता भी है तो पोस्ट मानसून है। तो बने रहिए इस चैनल में, लगातार वीडियोस देखिए, सीखिए, सॉल्व कीजिए। इसी के साथ thank you.